स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को fashion technology, sewing technology और बेसिक कॉस्मेटोलॉजी की कुछ क्वेश्चन मैं कराऊंगा जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। चलिए शुरू करते हैं आज के कुछ अच्छे क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, स्टाइल निम्न में से किसका संशोधित रूप है? आपके पास ऑप्शन है फैशन, फैशन ट्रेंड, फैड या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? फैशन। यानी कि जो फैशन है इसमें संशोधित रूप है, किसका संशोधित है? स्टाइल। स्टाइल निम्न में से किसका संशोधित रूप है? किसका? फैशन का। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बारे में बात करते हैं। कढ़ाई करने के लिए किस प्रकार की कैंची का उपयोग किया जाता है? तो आप देख पा रहे होंगे सेकंड क्वेश्चन क्या है, कढ़ाई करने के लिए किस प्रकार कैंची उपयोग किया जाता है। यहाँ पर कई सारे ऑप्शन है, कैंची, बटन होल कैंची, सजावटी कैंची या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है उपरोक्त में से कोई नहीं, यानी कि इनका किसी का भी यूज़ नहीं किया जाता है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। ये काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है क्योंकि इसी पर क्वेश्चन आपके पेपर में आप लोग को मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, निम्न में से कंप्यूटराइज्ड कटिंग मशीन है, कौन सी कंप्यूटराइज्ड कटिंग मशीन है? आप देख पा रहे होंगे water jet cutting machine, notcher cutting machine या ए बी दोनों या उनमें से कोई नहीं, यानी कि जो दिए गए ए बी उनमें से कोई नहीं, यानी कि इसका राइट आंसर क्या है? Water jet cutting machine. चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। सिलाई करते समय खिसकने वाले कपड़े पर किस प्रकार का टाका उपयोग किया जाता है? आप देख पा रहे होंगे टेलर का टाका, टेढ़ा कच्चा टाका या समान कच्चा टाका या असमान कच्चा टाका। तो आप देख पा रहे होंगे इसका जो राइट आंसर क्या है, आसमान कच्चा टाका। यानी जो आसमान कच्चा टाका होता है, यानी कि सिलाई करते समय खिसकने वाले कपड़े पर इस प्रकार का टाका उपयोग करते हैं। किस प्रकार का? आसमान कच्चा टाका का। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। गर्म पैंट की सिलाई के लिए किस सीम फिनिश का आपको अपनाया जाता है? जब गर्म पैंट के जब सिलाई करते हैं तो किस सीम फिनिश को अपनाया जाता है? तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर ओवरकास्ट है, हैरीबोन है, ए टिच ए स्टिच है या जिग जैग है। तो आप देख पा रहे हो राइट आंसर क्या है, ओवरकास्ट सीम फिनिश का आपको सिलाई करते समय, गर्म पैंट की सिलाई करते समय इस प्रकार की सीम का उपयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। जैसे कि आपको पता है कि Rupesh world classes by Rupesh हर एक प्रकार की ट्रेड के सब्जेक्ट के क्वेश्चन आंसर लगवाते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप चीज़ों को फॉलो करेंगे, यानी कि चैनल को फॉलो करेंगे और आगे अपने फ्रेंड लोगों को शेयर भी करेंगे। चलिए, मल्टी स्ट्रैंड यार्न, जो यार्न है किस प्रकार का यार्न है? तो ये ये क्या है, साधारण यार्न है। ठीक है, तो ये इसमें आप कई सारे ऑप्शन देख पा रहे होंगे, पर राइट आंसर क्या है, साधारण यार्न। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बारे में बात करते हैं। निम्न में से बुनाई का प्रकार है, यानी कि इनमें से कौन सा बुनाई प्रकार है? ये भी बुनाई है, ट्विल बुनाई है, सटिंग है, उपरोक्त सभी, यानी कि उपरोक्त सभी राइट, इसका राइट आंसर हो गया। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। निम्न विधि में कपड़े को उभरी आकृतियों वाले रोलरों के बीच से गुजारा जाता है, तो किन किन आकर उभरी आकृतियों के रोलरों के बीच से गुजारा जाता है, वो कौन सी विधि कपड़े होते हैं, तो क्या होते हैं? एम्बॉसिंग। एम्बॉसिंग इसका राइट आंसर क्या होगा? बी होगा। तो एम्बॉसिंग की जो ये विधि होती है उसे कपड़े को उभरी आकृतियों वाले रोलों के बीच से उभारा जाता है, ठीक है ना। चलिए, यानी कि गुजारा जाता है। अस्तर लगाने का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? देखिए ये अपने क्वेश्चन बहुत कॉमन क्वेश्चन है। तो अस्तर से कपड़े की मजबूती होती है, कपड़े अधिक टिकाऊ बनते हैं, इससे वस्त्र का घिराव जो घिराव होता है वो ठीक रहता है। और उपरोक्त सभी, यानी कि उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बारे में बात करते हैं। किसी भी पोशाक की ओपनिंग के को बंद करने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली वस्तु क्या कहलाती है? ठीक है, क्या बोलते हैं उसको? फास्टनर्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? फास्टनर। कुछ ओपनिंग को बंद करना है तो क्या बोलेंगे? फास्टनर्स। चलिए, हॉल्टर का नाम क्या है? जो हॉल्टर होता है उसका नाम क्या है? नेक लाइन। नेक लाइन इसका राइट आंसर। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। कपड़ों में ढीलापन डालने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? यदि कोई कपड़ा है उसमें ढीलापन डालना है तो उसको क्या बोलते हैं? ईज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ईज। ठीक है ना, ईजी डालते हैं तो उसको ढीलापन कर देते हैं। ठीक है, विभिन्न तरीकों से ज्ञात घटकों को संयुक्त कर नए उत्पाद तथा प्रभाव पैदा करने की प्रक्रिया कहलाती है। यानी कि विभिन्न जो डिफरेंट डिफरेंट तरीके से ज्ञात घटकों को संयुक्त करके नए उत्पाद तथा अथवा पैदा करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? डिजाइनिंग। क्या कहलाती है? डिजाइनिंग। इसका राइट आंसर क्या होगा? बी होगा। ठीक है, तो बी इसका राइट आंसर है। चलिए आगे बात करते हैं। ठंडे रंगों का प्रयोग से शरीर कैसा दिखाई देता है? आपको छोटा दिखाई देता है। ठीक है, ठंडे रंगों का प्रयोग से शरीर कैसा दिखाई देता है? छोटा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। रात को सोते समय निम्न वस्त्र का उपयोग किया जाता है, आपको पता ही है, तो बहुत सिंपल है, नाइट सूट। चलिए आगे बात करते हैं। निम्न डिजाइनर को इंडियन स्टाइल गुरु के नाम से जाना जाता है, तो कौन डिजाइनर है? सुनीत वर्मा जी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बारे में बात करते हैं। फाइन ज्वेलरी की तुलना में अधिक उभरी ज्वेलरी होती है, वो कैसी होती है? कॉस्ट्यूम ज्वेलरी लोग पहनते हैं ना। चलिए आगे बात करते हैं। निम्न सल्यूट विशेष रूप से ठंडे मौसम के लिए उपयुक्त माना जाता है, कौन सा है? Over glass silhouette, extreme volume silhouette, shoulder waist silhouette और स्लिम लाइन सल्यूट। तो राइट आंसर क्या है? एक्सट्रीम वॉल्यूम सल्यूट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बारे में बात करते हैं। लेआउट जिनको भूल भुलैया भी कहा जाता है, ओह कितना अच्छा क्वेश्चन। लेआउट जिनको भूल भुलैया कहा जाता है उसके होते हैं all over layout. All over layout is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बारे में बात, बात करते हैं। निम्न में से इंडियन फैशन शो नहीं है, इंडियन फैशन शो नहीं है, वो कौन सा है? मोडा। ठीक है, ये ये सभी फैशन शो है, ठीक है, और मोडा फैशन शो नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बारे में बात करते हैं। रक्त के धब्बे निम्न धब्बों के अंतर्गत में आते हैं। ठीक है, यहाँ इतने सारे ऑप्शन दिए जा रहे हैं, पशु संबंधी धब्बे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बारे में बात करते हैं। काफ़ी लंबे समय से चले आ रहे आउटफिट फैशन को क्या रूप दिया जाता है? बेसिक अथवा क्लासिक। क्या बोलते हैं? बेसिक अथवा क्लासिक। चलिए, वस्त्र निर्माण के लिए धागों को लूप में निर्मित करना कहलाता है निटिंग।
वस्त्र निर्माण में धागों को लूप में निर्मित करना क्या कहलाता है? निटिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बारे में बात करते हैं। बटन शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच शब्द में बटन से हुई, जिसका अर्थ क्या है? गोल वस्तु। क्या है इसका अर्थ? गोल वस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन से गले जो वी शेप में होती है? स्वीट हार्ट, ठीक है ना, स्वीट हार्ट वी शेप में होती है। चलिए आगे देखिए, प्राथमिक ब्लॉक में से कौन सा ब्लॉक विकसित होता है? वो कैसा होता है? द्वितीयक ब्लॉक विकसित होता है। कितना अच्छा क्वेश्चन है, वन लाइन क्वेश्चन है। जब डिजाइनर, जब डिजाइन के मूल तत्व, मूल तत्व एवं सिद्धांत एक साथ कार्य करते हैं तो क्या कहलाते हैं? एक रूपता। क्या कहलाते हैं? एक रूपता। रंग चक्र पर समान दूरी पर स्थित तीन रंगों का प्रयोग कहा जाता है, क्या कहा जाता है? त्रिक रंग योजना। क्या कहते हैं? त्रिक रंग योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुनीत वर्मा निम्न में से किस संग्रह से चर्चित हुए हैं? आपको पता है आर्ट डेको। क्या? आर्ट डेको से चर्चित हुए हैं, ठीक है। ट्राउजर्स इत्यादि को सहारा देने वाला फैशन उपसहायक है, तो क्या, क्या, क्या कौन सा सहारा देता है? बेल्ट, ठीक है। तो इस बार के जो क्वेश्चंस थे काफ़ी अच्छे क्वेश्चन, मैं उम्मीद करूँगा कि आप लोग क्वेश्चन को फॉलो करेंगे, देखेंगे और चैनल को क्या करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, ताकि आप लोगों को जब नए वीडियो बनाऊँ तो आप लोगों को क्या बोल जाए, नोटिफिकेशन मिल जाए। और जो बेल है उसको भी घंटी बजा देंगे, ठीक है, ताकि आप लोगों को बेल आइकन दबाने से नए वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। और Rupesh world classes by Rupesh sir आप लोगों के लिए हमेशा मदद करता रहेगा और मैं चाहूँगा कि हर प्रकार की आप लोगों की मैं हेल्प कर सकूँ। वीडियो कैसा लगा है, अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।